Me Priyanka is describing the topic rheumatic heart disease. Rheumatic heart disease क्या होता है? जब भी रूमेटिक फीवर होता है उसके कारण हार्ट के अंदर कोई डिजीज होती है तो उसको क्या बोलते हैं? Rheumatic heart disease. Rheumatic fever से आप क्या समझते हो? यानी कि किसी तरह का इन्फेक्शन, कहीं पे भी फीवर आ फीवर वर्ड आ जाता है तो उससे समझ लेना कि बॉडी के अंदर कहीं ना कहीं इन्फेक्शन है। तो यहाँ पे इन्फेक्शन किसके कारण है? Group A beta haemolytic streptococci bacteria की वजह से। ग्रुप ए स्ट्रेप्टोकोकाई बैक्टीरिया की वजह से क्या होता है? रूमेटिक फीवर होता है। और बाद में क्या, रूमेटिक फीवर से ही Rheumatic heart disease बनती है। जब भी ये बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर जाता है तो ये मेनली क्या हमारे थ्रोट पे अफेक्ट डालता सबसे पहले। वहाँ पे क्या है, टॉन्सिल फेरिंजियल एरिया में ये सबसे पहले अफेक्ट डालता है। टॉन्सिलाइटिस होता है वहाँ पे, फेरिंग्स के अंदर भी क्या इन्फ्लेमेशन हो जाती है, यानी कि हमारे थ्रोट के अंदर इन्फ्लेमेशन करता है ये सबसे पहले। और उसके बाद क्या हमारी बॉडी के जो दूसरे ऑर्गन्स हैं वहाँ पे भी ये अफेक्ट कर, करता है। जैसे क्या है, हमारा हार्ट होता है, जॉइंट्स हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, स्किन, सबकुटेनियस टिश्यू, इन पे ये मेनली अफेक्ट करता है। कौन? Group A beta haemolytic streptococci bacteria. कहाँ कहाँ पे अफेक्ट करता है? सबसे पहले तो थ्रोट में, उसके बाद क्या है, heart, joint, central nervous system, skin and subcutaneous tissue में ये मेनली अफेक्ट करता है। उसके बाद क्या है, जब भी एक्यूट रूमेटिक फीवर के पेशेंट हो उनमें से 40 टू 60 परसेंट जो पीपल्स होते हैं, यानी कि 40 टू 60 परसेंट पेशेंट है उनको क्या बाद में Rheumatic heart disease हो जाती है। यानी कि जो एक्यूट रूमेटिक फीवर वाले पेशेंट थे उनमें से 40 टू 60 परसेंट पेशेंट को क्या है, Rheumatic heart disease हो जाती है, यानी कि वो हार्ट के अंदर फिर बाद में डिजीज बन ही जाती है। उसके बाद इसकी definition है कि Rheumatic heart disease mainly होती क्या है। Rheumatic heart disease is a chronic condition. ये क्या एक क्रोनिक कंडीशन होती है जिस जो कि किसके कारण होती है, रूमेटिक फीवर की वजह से होती है। मैंने पहले भी आपको ये बात बताई है। इसके अंदर क्या हमारे हार्ट की लेयर्स इंक्लूड होती हैं और क्या है, इसको हम जब भी हार्ट की लेयर्स इंक्लूड होती है तो उसको क्या बोलते हैं, पेनकार्डाइटिस बोलते हैं। हार्ट की लेयर्स के अंदर इन्फ्लामेशन होना क्या कहलाता है, pericarditis. And is characterized by scarring and deformity of the heart walls. और इसके कारण क्या है, जो हार्ट के वॉल्स है वहाँ पे स्कारिंग हो जाती है और डिफॉर्मिटी भी वहाँ पे हो जाती है, यानी कि जो उसके वॉल्स है वो अच्छे से अपने प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाएंगे। उसके बाद क्या, the commonest valves affecting are the mitral and aortic. जो भी हार्ट के वॉल्स है मेनली वो कौन कौन से अफेक्ट होते हैं, आयोटिक वॉल जो कि क्या आयोटा में जाते हैं, कहाँ से, हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या आयोटा में जब हमारा ब्लड पंप होता है तो यहाँ पे क्या आयोटा में पहुँचने से पहले वहाँ क्या होते हैं, आयोटिक वॉल होते हैं, वो मेनली अफेक्ट होते हैं। और क्या है हमारे मिट्रल वॉल, मिट्रल वॉल कहाँ पे होता है, हमारा जो लेफ्ट एरिया है हमारा वहाँ पे क्या आयोटा और वेंट्रिकल के बीच में जो हमारा वॉल प्रेजेंट होता है, वो कौन सा वॉल होता है? मिट्रल वॉल। ये जो वॉल है मेनली ये टू जो होते हैं वो ज़्यादातर अफेक्ट होते हैं, और क्या दूसरे जो हमारे वॉल्स है वो भी हमारे अफेक्ट होते हैं, लेकिन ज़्यादा चांस किसके हैं? मिट्रल वॉल और एओर्टिक वॉल के। In that order however all four valves can be affected. वही बात है कि हमारे क्या चारों के चारों वॉल्स अफेक्ट हो सकते हैं। उसके बाद है इंसिडेंस, यानी कि किसको कब कहाँ कितना हो सकता है। Rheumatic fever is principally is a disease of childhood. जो रूमेटिक फीवर होता है वो मेनली क्या है, बचपन में ही ज़्यादातर होती है। ये मेनली किस एज में होती है? टेन ईयर्स तक के जो बच्चे होते हैं मेनली उनके अंदर देखने को मिलती है। और इसमें क्या है, ये हाँ, जो अडल्ट्स होते हैं अडल्ट्स में भी देखने को मिल सकते हैं। ट्वेंटी परसेंट केसेज होते हैं कि वो अडल्ट्स के अंदर हो, लेकिन बाकी क्या है वो लगभग में सिर्फ क्या है चिल्ड्रंस को मेनली ज़्यादातर होती है। और अडल्ट्स के बाद क्या है ओल्ड एज में भी ये हो सकता है। Rheumatic fever occurs in equal numbers in, वो क्या मेल्स और फीमेल्स दोनों में क्या बराबर तरीके से हो सकता है, यानी कि ये नहीं है कि मेल्स को ज़्यादातर होगा या फीमेल्स को ज़्यादा होगा, ठीक है, ये वो यानी कि वो क्या दोनों को क्या अफेक्ट एक ही जैसे से करेगा। बट the prognosis, परंतु क्या है जो फीमेल्स होती हैं उनको क्या मेनली अच्छे से तरीके अच्छे तरीके से ठीक नहीं किया जाता then mails, यानी कि जो मेल होते हैं वो क्या वो जल्दी से ट्रीटमेंट करवा लेते हैं, यानी कि इससे वो जल्दी ही ठीक हो जाते हैं जब भी वो ट्रीटमेंट ले रहे होते हैं then females. जो फीमेल्स होते हैं उनका प्रोग्नोसिस जो वो क्या है कम होते हैं और मेल्स के क्या होते हैं वो ज़्यादा होते हैं, यानी कि जो मेल होते हैं वो जल्दी ठीक हो जाते हैं then females. The disease is seen more commonly in poor socioeconomic strata of the society living in damp and overcrowded place. इसमें क्या कहता है कि जो डिजीज है ये मेनली कहाँ पे देखी जाती है, जो पुअर सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस है जिनका, यानी कि जिस जिनके जो कि क्या गरीब हैं, और क्या उनके सोसाइटी में रहने का तरीका कहाँ पे है, ओवर क्राउडेड प्लेस पे या फिर कहीं पे नमी वाला एरिया है, डंप एरिया है, नमी वाला एरिया है, और जो बहुत भीड़ भीड़ वाले इलाके में रहते हैं उनको मेनली क्या है rheumatic heart fee rheumatic heart disease होती है। पहले फीवर होता है उसके बाद क्या है ये डिजीज हो जाती है। उसके बाद है इटियोलॉजी, यानी कि किसके कारण होता है रूमेटिक हार्ट डिजीज, मेनली किसके कारण से होता है, रूमेटिक फीवर की वजह से। और रूमेटिक फीवर भी किसकी वजह से हुआ है, group A beta haemo haemolytic streptococcus bacteria की वजह से। किसके कारण हुआ है, रूमेटिक फीवर और group A beta haemolytic streptococcus. उसके बाद है risk factors, यानी कि किन कारणों से ये हो सकता है। पहला तो वही है पुअर सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस, यानी कि जिनकी कंडीशन पुअर होती है, यानी कि सोसाइटी में क्या उनके पास पैसा नहीं है और वो क्या है गरीबी से बिलोंग करते हैं, तो उनमें क्या है ज़्यादा चांस होते हैं कि उनको Rheumatic heart disease हो, क्योंकि क्या अगर बैक्टीरिया उनकी बॉडी के अंदर ग्रो कर जाता है तो वो क्या है डॉक्टर से इलाज नहीं ले पाएंगे, और इलाज ना लेने के कारण क्या वो फिर क्या है हार्ट डिजीज में चेंज हो जाता है। उसके बाद क्या जो वहाँ पे ओवर क्राउडिंग होती है, वहाँ के जो लोग होते हैं उनमें भी क्या है मेनली ज़्यादा चांस होते हैं कि उनको Rheumatic heart disease हो। वही क्या है फीवर की वजह से। People who are living in slum और डंप एरिया, यानी कि जो झुपड़ियों वगैरह में रहते हैं और क्या नमी वाले एरिया में रहते हैं, तो उनको क्या Rheumatic heart disease होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। उसके बाद क्या है एज, जो चिल्ड्रन होते हैं, मैंने पहले भी बताया था कि जो चिल्ड्रन होते हैं वो मेनली अफेक्ट होते हैं। इसमें मेनली कौन से हैं, फाइव टू फिफ्टीन ईयर्स के जो चिल्ड्रन होते हैं वो मेनली अफेक्ट होते हैं देन अडल्ट एज। उसके बाद है क्लाइमेट एंड सीजन। अगर हम क्लाइमेट को देखते हैं तो जो रेनी सीजन होता है और कोल्ड क्लाइमेट होता है उसमें ज़्यादा चांसेस होते हैं Rheumatic heart disease होने के। या फिर किसी को अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो रखा है, मैंने बताया था कि स्ट्रेप्टोकोकस जो होता है वो मेनली क्या है हमारे थ्रोट एरिया को अफेक्ट करता है, तो उसके बाद क्या वो बाद में हमारे हार्ट तक ग्रो कर जाता है, यानी कि हार्ट में चला जाता है। यानी कि क्या है, rheumatic fever is an outcome of upper respiratory tract infection. वही है कि जो group A beta haemolytic streptococcus होता है वो क्या है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इन्फेक्टेड करेगा और उसके बाद क्या वो हमारी बॉडी के दूसरे ऑर्गन्स में चला जाता है और वहाँ पे इन्फेक्शन कॉज करता है। दूसरे क्या previous history of rheumatic fever, या फिर पहले से ही किसी को रूमेटिक फीवर बार बार हो रहा है उसको, यानी कि पास्ट में कभी हुआ था, तो क्या उसमें ज़्यादा चांस होते हैं, हाई रिस्क होते हैं कि उसको Rheumatic heart disease हो सकती है। उसके बाद क्या जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन, इसमें क्या होता है कि जो उसके जेनेटिकली यानी कि फैमिली की हिस्ट्री है, उसकी फैमिली में पहले किसी के उसके पेरेंट्स को या फिर उसके ग्रैंड पेरेंट्स को अगर किसी को Rheumatic heart disease है तो उसके कारण क्या है उनके बच्चों में भी Rheumatic heart disease होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। यहाँ पे मैंने आपको शो कर रखा है कि मिट्रल वॉल जो उसमें क्या वेजिनेशन हो रखी है, बैक्टीरियल एंडोकार्डाइटिस यहाँ पे हो रखी है बैक्टीरिया की वजह से। उसके बाद है जब ये बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर हमारे हार्ट तक चला जाता है तो वहाँ पे जो वॉल्स होते हैं वॉल्स में क्या-क्या देखने को मिलता है, या तो वहाँ पे स्टेनोसिस हो जाएगी या फिर रीगर्गिटेशन वहाँ पे हो जाती है। जो वॉल्स होते हैं मेनली क्या वॉल्स को अफेक्ट कर रहा है तो उसके कारण क्या हो सकता है स्टेनोसिस या फिर रीगर्गिटेशन। स्टेनोसिस में क्या होता है जो वॉल होते हैं वो क्या है ओपन नहीं हो पाते और ब्लड क्या हमारा आगे नहीं पहुंच पाता, जिसकी वजह से क्या है हार्ट अटैक वहाँ पे हो सकता है। और रिगर्गिटेशन में क्या होता है जो वॉल है वो क्लोज नहीं हो पाते, वो क्या ओपन रहते हैं और ओपन होने की वजह से जो ब्लड है वो ऊपर जाने के बजाय क्या वो वापसी नीचे आ जाता है और जिस भी वो वेंट्रिकल में है वहाँ पे वो वेंट्रिकल क्या हाइपर टेंस हो जाएगा, वहाँ का एरिया बढ़ जाएगा और इस वजह से भी क्या है हार्ट अटैक के सिम्टम्स या चांसेस ज़्यादा होते हैं।
उसके बाद मैंने आपको शो कर रखी क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस क्या क्या होते हैं, यानी इसके साइन सिम्टम्स क्या क्या होते हैं। का, उसको मैं जो मेजर मैनिफेस्टेशन है वो क्या है? कार्डाइटिस हो सकता है, कार्डाइटिस देखने को मिलता है, पॉली अर्थराइटिस देखने को मिलता है, chorea, erythema margination, subcutaneous nodules. जो कार्डाइटिस होता है उसमें क्या होता है? मेनली हार्ट की डिजीज होती है, जो कि क्या है, हार्ट के अंदर इन्फ्लेमेशन हो जाती है इन्फेक्शन की वजह से ही। उसके बाद है अर्थराइटिस में क्या होता है? जॉइंट पेन होता है, जॉइंट्स के अंदर इन्फ्लामेशन हो जाती है और उसके बाद क्या है, जॉइंट्स के अंदर पेन होता है। ये भी मेनली किसके कारण है? ग्रुप ए स्ट्रेप्टोकोकस की वजह से। कोरिया, कोरिया में क्या होता है, जो नर्वस सिस्टम होता है वो मेनली अच्छे से काम नहीं कर पाता और जो उसके हाथ पैर होते हैं वो क्या डांसिंग मूवमेंट शो करते हैं, यानी उसके हाथ पैर की मूवमेंट ज़्यादा होती है, इनवॉलंटरी जो उसके मसल्स है वो काम अच्छे से नहीं कर पाते, उसके जो मसल्स है वो अच्छे से काम नहीं कर पाती। यहाँ पे मैंने आपको एग्जाम्पल शो कर रखा है। उसके बाद है अरिथमा मार्जिनेशन। अरिथमा मार्जिनेशन में क्या वहाँ पे छोटे छोटे पैचेज बन जाते हैं पिंक कलर के स्किन के ऊपर। ये मेनली ट्रंक और जो एक्सट्रीमिटीज होती है उन एरि-, उनके उन एरियाज पे देखने को मेनली ज़्यादातर मिलते हैं। अरिथमा मार्जिनेशन में क्या होता है, जो बॉडी होती है बॉडी के अलग अलग पार्ट्स में वहाँ पे पिंक कलर के रैशेज बन जाते हैं रिंग शेप में। उसके बाद है सबकुटेनियस नोड्यूल्स। जो उसका सबकुटेनियस फैट होता है वहाँ पे क्या नोड्यूल्स बन जाते हैं, यानी कि वहाँ का कुछ पार्ट जो वो क्या उभर जाता है, जो कि नोड्यूल्स फॉर्मेशन वहाँ पे कर देता है। इसमें क्या होता है, सबकुटेनियस जो लेयर होती है वो मेनली अफेक्ट होती है, किसके कारण से, वही हमारा ग्रुप ए स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया की वजह से ही। उसके बाद है इसकी pathology. Pathology में क्या होता है, सबसे पहले तो क्या होगा, group A beta haemolytic streptococci. जो group A beta haemolytic streptococci वो क्या बॉडी के अंदर जाएगा और वहाँ पे क्या करेगा, फीवर करेगा। पहले तो वो थ्रोट में जाता है और थ्रोट में जाने के बाद फिर क्या वो दूसरे ऑर्गन्स में जाता है। उसके बाद क्या होगा, अनट्रीटेड स्ट्रेप थ्रोट। मैंने बताया था कि वो क्या पहले थ्रोट में जाता है और वहाँ पे क्या, जब वो क्या थ्रोट के अंदर ही उसको ट्रीटमेंट अच्छे से नहीं होगा, यानी कि वो हमारे क्या बॉडी के दूसरे पार्ट्स में जाएगा और क्या दूसरे पार्ट्स में अब हम क्या पढ़ रहे हैं, Rheumatic heart disease. और दूसरे वहाँ पे क्या पहले तो क्या उसने इन्फेक्शन किया, सबसे पहले बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर गया, वहाँ पे जाने के बाद क्या है उसका अच्छे से ट्रीटमेंट नहीं मिला, ट्रीटमेंट ना मिलने की वजह से क्या होएगा, वहाँ पे फीवर होगा। फीवर होने के बाद क्या होगा, जो फीवर हुआ है तो तब भी क्या उसका अच्छे से ट्रीटमेंट नहीं मिला। सबसे पहले बैक्टीरिया बॉडी के अंदर गया, उसने क्या वहाँ पे जो थ्रोट होता है थ्रोट में इन्फेक्शन किया, उसके साथ में क्या फीवर भी देखने को मिल रहा है। और फीवर होने के बाद भी अच्छे से अगर ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा है उसको, तो क्या है जो ये वहाँ बैक्टीरिया होता है ये क्या बॉडी के दूसरे पार्ट्स में चला जाता है और वहाँ पे ग्रो करता है। उसके बाद क्या ये हार्ट में चला जाता है। अब क्या हमारा पॉइंट क्या है, हार्ट, हार्ट के अंदर चला जाता है तो हार्ट के अंदर जाके क्या है ये हार्ट के सभी लेयर्स को इन्फेक्टेड करेगा। All layers of heart and mitral valve become inflamed. जो मिट्रल वॉल है और एओर्टिक वॉल था मैंने बताया था वो सबसे ज़्यादा मेनली अफेक्ट होते हैं।
तो यहाँ पे क्या है, हार्ट की सारी की सारी लेयर्स और मिट्रल वॉल्स को मेनली ये अफेक्ट करता है। वहाँ पे क्या इन्फ्लेमेशन हो जाएगी हार्ट के किसी भी पार्ट में, और वहाँ पे इन्फ्लेमेशन होती रहेगी, इन्फेक्शन होएगा, तो वहाँ पे क्या वेजिनेशन फॉर्म्स यानी कि जो बैक्टीरिया हमारे हार्ट के अंदर गया है वो क्या बार बार वहाँ पे ग्रो अप करता रहेगा और वहाँ पे क्या कॉलोनी बना लेगा अपने अपने जैसे बैक्टीरिया की वहाँ पे बहुत सारी कॉलोनी बना लेगा। और जो हमारा एंटीबॉडी सिस्टम है, इम्यूनिटी सिस्टम है, वो भी उसको वहाँ पे किल नहीं कर पाएगा और एंटीजन्स की जो अमाउंट है वो हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और इसकी वजह से क्या होएगा, वल्वुलर रिगर्गिटेशन एंड स्टीनोसिस, वहाँ पे क्या हो जाएगा, वॉल्स के अंदर या तो रिगर्गिटेशन हो जाएगी, यानी कि वॉल्स जो वो ओपन रहेंगे। रिगर्गिटेशन में क्या तो वॉल्स ओपन रहते हैं और जो ब्लड ऊपर जाना होता है वो ऊपर जाने के बजाय क्या वो उसी जो भी वेंट्रिकल होता है उसी के अंदर ही रहते हैं जहाँ का भी हमारा क्या वॉल अफेक्ट हुआ है। और क्या है स्टीनोसिस, स्टीनोसिस में क्या होता है, जो वॉल होता है वो क्लोज रहता है, यानी कि हमारा ब्लड जा ही नहीं पा रहा, तो भी क्या हमारे वेंट्रिकल वगैरह में ही क्या है वहाँ पे ही प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा। और प्रेशर होने की वजह से क्या है हार्ट हार्ट की सारी की सारी लेयर्स भी डैमेज है, वॉल्स भी डैमेज है, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, यानी कि हमारे हार्ट का कोई भी फंक्शन अच्छे से नहीं होगा। और फंक्शन अच्छे से ना होने की वजह से अटैक आएगा, अटैक में भी क्या है फिर भी क्या है इंसान वहाँ पे बच नहीं पाता, जिसकी वजह से क्या वहाँ पे हार्ट फेलियर हो जाता है और एट लास्ट क्या है इंसान की डेथ हो जाती है।